छू तो लिया है ये जिस्म तूने, रूह भी चूम ले।
हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel editor Anand में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का वीडियो बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएं। तो फ्रेंड, इस वीडियो को बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster. तो इसे आप प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, एडिटिंग के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हम 16.9 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बैकग्राउंड इमेज को ऐड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड इमेज को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फोटोज और वीडियोज़ का यूज़ करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने बैकग्राउंड को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको इसकी ड्यूरेशन को खींचकर कुछ इस प्रकार से बड़ा कर लेना है, जितने सेकंड का आप बनाना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में पेंसिल जो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें दो लाइनें जो दिखाई दे रही है इस पर हमें टच करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें स्क्रीन पर डबल टैप करना है तो हमारा फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से हटा देना है और यहाँ पर हमें एंड पोजीशन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद हमें इस फोटो को कुछ इस प्रकार से देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर इस फोटो को कुछ इस प्रकार से आपको जूम कर लेना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे तो यहाँ पर हमारा जूम इफेक्ट कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हो चुका है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने ग्रास वाले पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने ग्रास वाले पीएनजी को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। उसके बाद लाना है हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड से इसे ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। करने के बाद यहाँ पर हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर हमें चाबी पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें एंडिंग पोजीशन पर आ जाना है और ये हमें कुछ इस प्रकार से ग्रास को स्क्रॉल करके इस साइड से ऐसे करके हमें रख देना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपने मॉडल के फोटो को ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे मैजिक रिमूवर में, तो इसे हमें ऑन कर देना है। तो जैसे हम इसे ऑन करेंगे तो जो हमारा फोटो का बैकग्राउंड है वो इजीली से रिमूव हो जाएगा। अब फ्रेंड, यहाँ पर इस फोटो को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें थोड़ा सा ऐसे करके जूम कर लेना है। जूम करने के बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में ऐसे करके सेट करना है।
उसके बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें साइन टू बैक कर देना है और यहाँ पर इसके ड्यूरेशन को खींच कर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है और यहाँ से बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक लीफ का पीएनजी फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने पीएनजी को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा करेंगे और लाना यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक फ्लावर का फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने फ्लावर वाले पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फ्लावर वाले पीएनजी को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद इसे हमें थोड़ा सा रोटेट करना है। उसके बाद इसकी साइज़ को छोटा करेंगे और यहाँ पर लाना हमें कुछ इस प्रकार से इसे ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। एंड यहाँ से बैक आएंगे और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। अब फ्रेंड इसी वाले लेयर को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ओवरऑल एनिमेशन में आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर फ्लोटिंग वाले इफेक्ट को दे देना है। एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे कुछ इस प्रकार से। अब फ्रेंड यहाँ पर ऊपर वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर इसकी वैगनेट को ऑन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है इफेक्ट में एंड यहाँ से बेसिक इफेक्ट में आएंगे तो यहाँ से हमें फर्स्ट वाले को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे तो इसे हमें फुल स्क्रीन पे अप्लाई कर देना है और यहाँ पर सेटिंग में जाना है, यहाँ पर इसे हमें तीन नंबर पर कर देना है। एंड यहाँ से बैक आएंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। अब फ्रेंड इसमें अपना ब्लैक शैडो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें मीडिया में जाना है और यहाँ से अपने शैडो को ऐड कर लेते हैं। तो ऐड करने के बाद यहाँ से हमें बैक आना है कुछ इस प्रकार से, देख सकते हो फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पर इसकी साइज को थोड़ा सा जूम करेंगे और लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड में ऐसे करके सेट करना है। सेट करने के बाद नीचे के साइड में आएंगे तो इसकी ओपेसिटी को हमें कुछ इस प्रकार से कम कर देना है। एंड यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक लिरिक्स स्टेटस वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने लिरिक्स को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा आगे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें आ जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर इसे हमें स्क्रीन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा करेंगे और लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस साइडों पर अच्छे से हमें सेट कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना फ्लावर फॉलिंग का टेम्पलेट ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है कुछ इस प्रकार से नीचे के साइड में। तो स्प्लिट स्क्रीन में आएंगे और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा और नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे क्रोमा की में और यहाँ पर इसे हमें इनेबल कर देना है एंड इसे हमें कुछ अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना एक पार्टिकल वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने पार्टिकल वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने पार्टिकल वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हम स्प्लिट स्क्रीन में आएंगे और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर इसे हमें स्क्रीन कर देना है एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।